हाय दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के चार टेस्ट मैच होंगे और पाँच T20 और तीन वनडे होंगे। इंग्लैंड की टीम चेन्नई आ चुकी है और अभ्यास शुरू कर दिया है और पहला टेस्ट मैच पाँच से नौ चेन्नई और दूसरा तेरह से सत्रह चेन्नई में होगा और अगले दो मुकाबले टेस्ट के चौबीस से अट्ठाईस और चार से आठ मोटेरा cricket स्टेडियम अहमदाबाद में होंगे और फिर पाँच T20 मैच होंगे। इसमें पहला T20 मैच बारह तारीख को, दूसरा चौदह को और तीसरा T20 मैच सोलह को और चौथा T20 मैच अठारह को और पांचवा T20 मैच बीस तारीख को होगा। और इंग्लैंड की टीम को टक्कर देने के लिए भारत की मुश्किलें बढ़ सकती है। कई युवा खिलाड़ी खेलेंगे और तीन टी वनडे भी होंगे। पहला वनडे तेईस मार्च को, दूसरा छब्बीस मार्च को और चौथा तीसरा अट्ठाईस मार्च को होगा। और आईपीएल ऑक्शन भी सत्रह दिसंबर फरवरी को भी होगा। कई खिलाड़ी के ऊपर बोली लग सकती है, कहीं ऊपर दाव लगा सकती है। देखते हैं किस पर बोली ज़्यादा लगती है अब की बार। और भारत और इंग्लैंड की सीरीज़ देखने के लिए हर खिलाड़ी इच्छुक है। और अब की बार कम ग्राउंड पे मैच होंगे और देखने वाले दर्शक भी कम कम होंगे। और भारत और इंग्लैंड की सीरीज़ हर देख हर एक देखने के लिए इच्छुक होगी। इंडिया की टीम अब इंग्लैंड से चार से टेस्ट से जीत जाती है तो फाइनल फाइनल में जगह भी बना सकती है। और आईसीआईसी टेस्ट चैंपियनशिप में अगस्त में होने वाला फाइनल में भी खेल सकती है। अगर इंडिया टीम तीन एक से जीतती है तो भी फाइनल की रेस में आगे रहेगी। और इंडिया की टीम में कई हीरो युवा खिलाड़ी खेलते नज़र आएँगे, कहीं भारतीय खिलाड़ी की वापसी भी हो सकती है। इसी के साथ आगे भारत और इंग्लैंड को, इंग्लैंड की ज़मीन पर भारत को पाँच टेस्ट मैच खेलने जो अगस्त में होंगे। और इंडिया ए और इंडिया का भी मुकाबला देखने को मिलेगा इंग्लैंड में, नॉटिंघम में। यही खबर है। इसी तरह इंग्लैंड की टीम भारत के ऊपर हावी होने के लिए उत्सुक है। इंडिया और इंग्लैंड की टीम अच्छी फॉर्म में है। अभी अभी इंडिया ऑस्ट्रेलिया के सामने दो एक से सीरीज़ जीत के आई है और इंग्लैंड भी श्रीलंका से दो से सीरीज़ जीत के आई है और हौसला दोनों का उत्सुक है। और देखते हैं आगे टेस्ट सीरीज़ कौन जीतता है, कौन वनडे जीतता है और कौन ट्वेंटी।